नमस्कार, आप देख रहे हैं Bharat Live, मैं हूं आपके साथ कंचन। आपको बता दें कि आए दिन Bihar में, पूरे देश में महंगाई तो बढ़ ही रही है, जिससे कि आए दिन लोग प्रदर्शन करते हुए भी दिखते हैं। गरीब लोगों को कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है, क्योंकि आपको पता होगा कि सरकारी, सरकारी कर्मचारियों के पैसे तो बढ़ जाते हैं, लेकिन महंगाई बढ़ने के साथ-साथ सरकारी जो सेवाग्रस्त, अ, कर्मचारी हैं उनको तो इजाफा मिलता है, लेकिन जो गरीब लोग हैं, जो प्राइवेट सेक्टरों में काम करते हैं, उन्हें महंगाई, अ, के कारण उ-, उन्हें, अ, त्रस्त होना पड़ता है, लगातार वो त्राहिमाम रहते हैं। आपको बता दें कि विधानसभा के शीतकालीन सत्र में भी कांग्रेस के द्वारा महंगाई को लेकर प्रदर्शन किया गया। इसमें आप देख सकते हैं कि किस तरह से महंगाई का रेट गरीब जनता पे ही पड़ता है, क्योंकि जो सरकारी कर्मचारी हैं कहीं ना कहीं सरकार से तो उन्हें पैसे मिल ही जाते हैं, उनके पैसों में बढ़ोतरी हो जाती है, सैलरी में बढ़ोतरी हो जाती है, लेकिन गरीब जनता जो प्राइवेट सेक्टरों में काम करते हैं उनका क्या। एक चौंकाने वाला बात हम आपको बता दे रहे हैं कि देश में दिसंबर महीने में जो थोक महंगाई है वो चौदह दशमलव तीन प्रतिशत बढ़ी है, जो कम होनी चाहिए थी, लेकिन ये, अ, अजीबोगरीब मामला सामने आया है और हैरान करने वाला बात है कि जो महंगाई दर कम होनी चाहिए थी वो दिसंबर महीने में बढ़ गई है। आपको बता दें कि उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद उन्नीस सौ इक्यानवे में दिसंबर में जितनी महंगाई थोक बढ़ी थी वो इस बार बढ़ी है। जो इकोनॉमिस्ट अदिति नायर ने बताया कि अपने आप में ही शॉक्ड बात है कि किस तरह से जो महंगाई घटनी थी वो बढ़ गई है। आपको बता दें कि खाने वा-, पीने वाले दामों का भी रेट बढ़ गया है, जिसमें कच्चा तेल आ गया है, खाने पीने के सामान आ गए हैं। लेकिन अब देखना होगा कि आखिर इस तरह से यदि महंगाई बढ़ेगी जो दिन पे दिन बढ़ती ही जा रही है। आपको बता दें कि छह प्रतिशत थी नवंबर में, उसके बाद सीधे दिसंबर में चौदह दशमलव तीन प्रतिशत हो गई है, जो अपने आप में ही हैरान करने वाला बात है। अब देखना होगा कि भारत में क्या होता है, क्या, अ, इसको कम किया जाएगा या फिर ये महंगाई रेट बढ़ती ही रहेगी। बहरहाल खबरों में बने रहने के लिए देखते रहें Bharat Live.
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली, nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।